सर सैयद अहमद खान का मानना था कि जीवन के भौतिक और आध्यात्मिक क्षेत्रों में अंतर होना चाहिए। जीवन के भौतिक और आध्यात्मिक क्षेत्रों में अंतर होना चाहिए। धर्म का तात्पर्य इस व्यक्ति के नैतिक और आध्यात्मिक जीवन से है। वे हिंदू मुसलमान एकता, धार्मिक सहिष्णुता के पक्षधर थे। उनका कहना था कि अल्लाह और पैगंबर का यह फरमान है कि मुसलमान जिस देश में रहते हैं, जहाँ उन्हें जीवन का अधिकार और धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त हो, वहाँ उनको राज्य कानून का अवश्य पालन अवश्य करना चाहिए। अलीगढ़ आंदोलन के शुरू होने पर बम्बई, पंजाब, हैदराबाद और अन्य जगहों में भी स्वतंत्र और कामोवेश प्रगति आंदोलन पर आरंभ हुए। मोहम्मद इकबाल, देखते हैं मोहम्मद इकबाल के बारे में। उर्दू फारसी के महान कवि सर मोहम्मद इकबाल धार्मिक, दार्शनिक और आधुनिक भारतीय चिंतन के रूप में विश्वविख्यात हैं। उन्होंने इस्लामी दृष्टिकोण तथा पाश्चात्य सभ्यता की अनेक राजनीतिक संकल्पनाओं का विश्लेषण करते हुए एक नई चिंतन प्रणाली विकसित की। इन्होंने उदारवादी आंदोलन का समर्थन किया और साथ ही आग्रह किया कि जाति और राष्ट्र के नाम पर इस्लाम के व्यापक मानवतावादी सिद्धांतों को बहिष्कार न किया जाए। इकबाल का आरंभिक चिंतन उदारवादी तथा धार्मिक सहिष्णुता से प्रेरित था। इकबाल का तराना ए हिंद सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा धार्मिक सहिष्णुता का एक ज्वलंत प्रमाण है। इसी तराने से हिंदू मुस्लिम में एकता की भावना भी बहुत प्रभावशाली ढंग से मुखरित हुई, जैसे मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। इकबाल ने यूरोपीय सभ्यता को अमानुषिक, हिंसक और परभक्षी, कुंठक और हास्योन्मुख माना। उसका उनका मानना था कि पाश्चात्य समाज धर्म से विमुख होकर अपने मन की शांति खो बैठे हैं। राजनीतिक और नैतिकता के द्विभाजन के आधार पर इकबाल ने मैकियावेली को शैतान का संदेशवाहक तक कह डाला। मैकियावेली को शैतान का संदेशवाहक कह डाला। इकबाल के अनुसार धर्म ही नैतिकता का आधार है, इसलिए दोनों को पृथक नहीं किया जा सकता। शरीयत में पूर्ण निष्ठा रखते हुए अपने ईश्वर की प्रभुसत्ता का जोरदार समर्थन किया। जीवन के परवर्ती काल में इकबाल ने प्रतिक्रियात्मक प्रवृत्ति भी देखने को मिलती है। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का विरोध किया। मॉडर्न इस्लाम इन इंडिया में डब्ल्यू सी स्मिथ ने लिखा है कि पूंजीवाद के बदले पाश्चात्यवाद के विरोध का यह परिणाम था कि इकबाल उदारवाद विरोधी प्रतिक्रियावादियों के शिकार हो गए। इस तरह कल के न्याय संगत और विश्वव्यापक भ्रातृत्व का सेवक, नेक स्वप्नदृष्टा सबसे अधिक प्रतिक्रियावादी संप्रदायवादियों का हिमायती होकर रह गया। संक्षेप में इकबाल के चिंतन के अंतर्गत आधुनिक और रूढ़िवादी प्रगतिशील प्रतिक्रियावादी तत्वों का अनोखा दर्शन देखने को मिलता है। भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार के संदर्भ में दलित आंदोलन, समाज को जड़ बना देने वाली जाति व्यवस्था के विरुद्ध भी अनेक आंदोलन किए गए। जाति व्यवस्था नैतिक रूप से एक घिनौनी व्यवस्था थी। इस व्यवस्था का सबसे सशक्त विरोध निचली जातियों के बीच से उभरे आंदोलन ने किया। ज्योतिबा फुले, नारायण गुरु और अंबेडकर आदि इस व्यवस्था के ज़बरदस्त आलोचक थे। इस संदर्भ में नारायण गुरु और गांधी जी के मध्य हुई बातचीत का उदाहरण महत्वपूर्ण है। चतुर्वर्ण व्यक्ति के गुणों में जन्मजात विभिन्नताओं के संदर्भ में गांधी जी ने उनसे कहा कि एक ही पेड़ की सारी पत्तियाँ आकार और बनावट में एक जैसी नहीं होती। प्रत्युत्तर में नारायण गुरु ने कहा कि फ़र्क सिर्फ़ ऊपरी है, पत्तियों के रस में तो कोई फ़र्क नहीं होता। एक पेड़ की सारी पत्तियों के निचोड़े गए रस का स्वाद एक ही होता है। नारायण गुरु ने ही यह आह्वान किया कि मानव मात्र के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर। बाद में उनके शिष्य ने इसे इस तरह व्यक्त किया, मानव मात्र के लिए कोई धर्म नहीं, कोई जात नहीं। औपनिवेशिक सरकार द्वारा दलित शिक्षा पर ज़ोर देने के परिणामस्वरूप दलितों में भी एक छोटा शिक्षित कुलीन समूह पैदा हुआ। उनमें एक नई चेतना का प्रसार हुआ। लेकिन औपनिवेशिक नौकरशाही दलित शिक्षा को घोषित सार्वजनिक नीति के क्रियान्वयन में अक्सर लड़खड़ाती रही, जिसके कारण दलित समूह को अपने शिक्षा के अधिकार की रक्षा के लिए प्रतिरोध का सहारा लेना पड़ा। इससे पूरे भारत में विभिन्न दलित समूह के बीच संगठित जातिगत आंदोलनों का जन्म हुआ, जैसे केरल में एचवों या इरवों या पुलायों में, तमिलनाडु में नाडारों के, महाराष्ट्र में महारों के, पंजाब संयुक्त प्रांत और छत्तीसगढ़ के में चमारों के, दिल्ली में वाल्मीकियों के और बंगाल में नामशूद्रों के आंदोलन। सत्यशोधक समाज और ज्योति ज्योतिराव फुले। पिछड़े और जाति वर्ग के उत्थान के लिए सबसे पहली पहल महाराष्ट्र और मद्रास में हुई, जो गैर ब्राह्मणवादी आंदोलन के रूप में प्रस्तुत हुए। महाराष्ट्र में ज्योतिराव फुले वर्ण व्यवस्था ब्राह्मण विरोधी आंदोलन में प्रथम प्र, प्रथम प्रवक्ता बने। उन्होंने अठारह में सत्य शोधक समाज की स्थापना की। अठारह में ज्योतिराव फुले ने इसकी स्थापना की। सम, किसकी? सत्य शोधक समाज की। फुले द्वारा स्थापित सत्य शोधक समाज में किसी गुरु और धार्मिक किसी गुरु और धार्मिक ग्रंथ के लिए कोई स्थान नहीं था। फुले का कथन था कि ब्राह्मणों के प्रभुत्व और शक्ति एवं अवसरों पर उनके एकाधिकार के कारण ही शूद्रों का शोषण किया गया। फुले के विचारों के आधार बिंदु समता और तार्किकवाद थे। फुले ने अनार्य सिद्धांत के प्रतिपादन को दलित एवं जनहित में प्रयोग किया। यह सिद्ध करने की कोशिश की गई कि आर्य बाहर से आए और जाति व्यवस्था साथ में, विशेषता साथ में लाए। तत्कालीन भारतीय दलित ब्राह्मण अभिजन वर्ग आर्य सिद्धांत पर फूला नहीं समाता था। स्वयं को वंशीय आधार पर सफ़ेद, गोरे लोगों के साथ जोड़ता था। फुले ने अपने सामाजिक दलित आंदोलन का आधार समता और तार्किकवाद को माना और यह माना कि ब्रिटिश सरकार भी सामाजिक आधार पर दलित वर्ग लोगों के उत्थान के लिए कोई सक्रिय कार्यक्रम नहीं चलाएगी, चूँकि सरकार की शिक्षा नीतियों का उद्देश्य मध्यम वर्गीय प्रशासकीय सेवक तैयार करना था और यह काम ब्राह्मण व द्विज जातियों के शिक्षित होने से हो रहा था।
तो फिर ब्रिटिश सरकार दलितों का ध्यान क्यों देती? फुले ने, फुले पूरे भारत में ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने भारत में दलित आंदोलन की नींव रखने में अग्रणी भूमिका निभाई। वर्तमान और तत्कालीन दलित आंदोलन के जनक फुले ही हैं। उन्होंने दलित आंदोलन को राजनीतिक आर्थिक आयाम भले ही नहीं दिया हो, लेकिन इसे सामाजिक विजन अवश्य प्रदान किया। फुले ने भारतीय समाज, खासतौर पर महाराष्ट्र में सामाजिक क्रांति लाने के लिए गैर ब्राह्मण किसान जातियों और दलित समूह को एक साझे आंदोलन में एकजुट करने के लिए प्रयास किए। 1880-90 के दशकों के दौरान गैर ब्राह्मण विचारधारा में कुछ सूक्ष्म परिवर्तन आए और फुले ने कुनबी किसानों की लामबंदी पर अधिक ध्यान दिया। किसमें? कुनबी किसानों की लामबंदी पर अधिक ध्यान दिया। फुले का मानना था क्षत्रिय जो मराठा के पूर्वज थे, शूद्रों के साथ मिलकर रहते थे और आर्यों के हमले का मुकाबला करने में उनके सहायक थे। हालाँकि जहाँ जहाँ एक ओर यह क्षत्रिय पहचान उनको एक हीन जातिगत स्थिति सौंपने वाली ब्राह्मणवादी संवाद का मुकाबला करने के लिए गढ़ी गई, वहीं दूसरी ओर इसमें एक, इसने एक अलगाववादी लोकाचार भी पैदा किया जिसने उनके दलित समूह से अलग कर दिया। महाराष्ट्र में गैर ब्राह्मण आंदोलन आरंभ में ब्राह्मण प्रभुत्व वाली कांग्रेसी राष्ट्रवाद का विरोध था, पर 1930 के दशक पर वह गांधीवादी कांग्रेस में समा गया। अब देखते हैं द्रविड़ आंदोलन। दक्षिण भारत में गैर ब्राह्मण आंदोलन मुख्यतः मद्रास के वेल्लारो और द्रविड़ पहचान से संबंधित था। यह आंदोलन का इस यह आंदोलन का जन्म ब्राह्मणों द्वारा सरकारी नौकरियों में एकाधिकार सरकारी नौकरियों में एकाधिकार, अंग्रेज़ी शिक्षा में निपुणता, संस्कृत को एक प्राचीन अतीत की भाषा के रूप में महामंडित करने और आम जनता की भाषा तमिल के प्रति अपमान भाव का होना था। इसका कारण वेल्लोर कुलीनों को अपनी द्रविड़ पहचान को स्थापित करने की प्रेरणा मिली। राजनीतिक मोर्चे पर गैर ब्राह्मण गैर ब्राह्मणों की एक राजनीतिक पार्टी के रूप में 1916 में जस्टिस पार्टी की स्थापना की गई। असहयोग आंदोलन और कांग्रेस का कितने जस्टिस पार्टी की स्थापना कब हुई? 1916 में। ये सब ऑप्शन में आते हैं। असहयोग आंदोलन और कांग्रेस का विरोध करने वाली पार्टी के रूप में जस्टिस पार्टी ने 1920 में चुनाव लड़ा। पार्टी ने उन अठानवे निर्वाचित सीटों में से तिरसठ सीटें जीती और नवीन सुधारों को ध्यान में रखकर सरकार का निर्माण किया। लेकिन राजनीतिक महत्वाकांक्षा एवं सत्ता के दुरुपयोग से पार्टी ने अपना सुधारवादी एजेंडा छोड़ दिया और पार्टी की अछूतों की हालत में रुचि कम हो गई, जिसके कारण अछूत एमसी राजा के नेतृत्व में पार्टी से अलग हो गए। किसके नेतृत्व में? एमसी राजा।
ठीक है, उन्नीस सौ छियालीस में चुनावों में जस्टिस पार्टी अपना कोई उम्मीदवार तक नहीं खड़ा कर पाई और पार्टी राजनीतिक महत्वहीनता के गर्त में समा गई। आत्मसम्मान आंदोलन। दक्षिण भारत में लगभग इसी समय गैर ब्राह्मण आंदोलन के रूप में एक अधिक रेडिकल आंदोलन, आत्मसम्मान आंदोलन, सेल्फ रेस्पेक्ट मूवमेंट दक्षिण भारत में था ये, ठीक है। गैर ब्राह्मण आंदोलन के रूप में एक रेडिकल आंदोलन था ये, ठीक है। आत्मसम्मान आंदोलन, self respect movement E V Ramaswamy Naicker Periyar के द्वारा शुरू किया गया। प्रारंभ में एक विशुद्ध उत्साही कांग्रेसी होने के पश्चात अठारह सौ सत्ताईस में गांधी की मद्रास यात्रा के दौरान उन्होंने उनके ब्राह्मण समर्थक और वर्णाश्रम धर्म समर्थक उद्गारों से खिन्न होकर रामास्वामी नायकर ने आर्यवाद, ब्राह्मणवाद और हिंदू धर्म की आलोचना की और माना कि इन्होंने ही शूद्रों, आदि शूद्रों और स्त्रियों की अधीनता के ढांचे तैयार किए हैं। उनका तर्क था कि स्वशासन से पहले आवश्यकता आत्मसम्मान की है। इसी संदर्भ में पेरियार का कथन था कि धर्म कुछ नैतिक नियमों का प्रतिपादन करता है जिससे सामाजिक जीवन सुचारू रूप से चल सके। आत्मसम्मान आंदोलन ऐसे नियमों का समर्थन करता है। धर्म एक ऐसा रास्ता दिखाता है जो व्यक्ति को परमात्मा तक पहुँचाने में मदद दे। हमें ऐसे रास्ते को लेकर भी कोई कठिनाई नहीं होगी। हमारा झगड़ा तो धर्म के उस स्वरूप से है जो व्यक्ति के आत्मसम्मान को क्षति पहुंचाए और उसके विकास में रुकावट पैदा करे। अतः आत्मसम्मान आंदोलन ऐसे धर्म को जड़ से उखाड़ फेंकने की कोशिश करेगा। 1930 के दौरान जब कांग्रेस का आधार शक्तिशाली होता गया और गैर ब्राह्मण आंदोलन भी अधिक रेडिकल बन, बनता गया, दलित जातियों द्वारा जबरन मंदिरों में प्रवेश के प्रयास, पुजारियों के बहिष्कार, मनुस्मृति की सार्वजनिक होली की अधिकांश घटनाएँ मुखर होने लगीं। इसके परिणाम स्वरूप मद्रास में गैर ब्राह्मण आंदोलन में एक मुखर तमिल क्षेत्रीय अलगाववाद की भावना का विकास हुआ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। हिंदू धर्मशास्त्र के अस्वीकार की प्रवृत्ति दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस में एक विस्फोटक बिंदु तक पहुँच जब पहुँची जब डॉक्टर अंबेडकर ने एक सार्वजनिक सभा में मनुस्मृति की एक प्रति जलाई। उन्होंने हिंदू समाज और हिंदू धर्मशास्त्र में आमूल परिवर्तन का सुझाव दिया और दलितों की राय दी कि वे अपनी शक्ति और अपने संसाधनों को राजनीति और शिक्षा पर केंद्रित ना करें। अपनी सामाजिक और धार्मिक निर्योग्यता की समस्याओं का एक धर्मनिरपेक्ष या राजनीतिक समाधान तलाश करने की यह प्रवृत्ति बीसवीं सदी के आरंभिक वर्षों में पिछड़ी जातियों के आंदोलन की एक प्रमुख विशेषता थी। इन संगठनों में से अनेक के लिए सार्वजनिक संस्थानों का एकीकरण ही नहीं बल्कि अतीत के अन्यायों की क्षतिपूर्ति के रूप में शिक्षा, रोज़गार और विधायिकाओं विधायिकाओं में जाति आधारित आरक्षण भी समझौते से परे एक न्यूनतम मांग बन गया। डॉक्टर अंबेडकर ने अठारह सौ वो उन्नीस सौ अट्ठाईस में साइमन कमीशन के समक्ष दलितों के लिए एक पृथक निर्वाचक मंडल की मांग की। 1928 में साइमन कमीशन जो था उसके समक्ष दलितों के लिए एक पृथक निर्वाचक मंडल हो उसकी मांग की। 1931 में गोलमेज सम्मेलन में गांधी और अंबेडकर के मध्य मुद्दे पर टकराव हुआ। हालाँकि निर्वाचक मंडल के प्रश्न पर दलित नेतृत्व बटा हुआ था। 1932 में कम्युनल अवार्ड ने अछूतों के लिए अब अनुसूचित जाति नाम दिया और पृथक निर्वाचक मंडल का प्रस्ताव मान लिया। लेकिन गांधी द्वारा विरोध स्वरूप ऐतिहासिक आमरण अनशन के नैतिक दबाव के समक्ष अंबेडकर ने एक समझौता किया, जिसे पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है। उन्नीस सौ बत्तीस में कम्युनल अवार्ड में अछूतों के लिए अनुसूचित जाति नाम दिया और मान भी लिया था कि पृथक निर्वाचन मंडल का प्रस्ताव होना चाहिए। लेकिन गांधी द्वारा क्या हुआ, आमरण अनशन हुआ और नैतिक दबाव के समक्ष अंबेडकर ने एक समझौता किया जिसे पूना पैक्ट के नाम से जाता है। इसमें संयुक्त प्रतिनिधिमंडल में अनुसूचित जातियों के लिए एक सौ इक्यावन आरक्षित सीटों की व्यवस्था थी। तत्पश्चात इस समझौते के प्रावधान उन्नीस सौ पैंतीस में भारत सरकार अधिनियम में शामिल किए गए। हालाँकि समझौते की कई प्रकार से आलोचना की गई, लेकिन रविंद्र कुमार जैसे लेखकों का कथन था कि यह सब गांधी जी के सतत प्रयासों का ही परिणाम था कि उन्होंने भारत की शासन व्यवस्था में दरार पड़ने से बचा लिया। छुआछूत की समस्या का एक राष्ट्रवादी समाधान पेश किया, लेकिन अंबेडकर और गांधी की परस्पर दूरी ने पुनः समस्या उत्पन्न की। गरीबों और दलितों की व्यापक आधार पर लामबंदी करने के लिए 1936 में अंबेडकर ने 1936 की बात है जब अंबेडकर ने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की नींव रखी। उन्नीस सौ सैंतीस में चुनावों में पंद्रह आरक्षित सीटों में से ग्यारह सीटें जीतकर बम्बई में शानदार सफलता प्राप्त की। लेकिन जाति वर्ग आधारित राजनीति से अलग होकर अंबेडकर धीरे धीरे अलग थलग दलित समूह की ओर बढ़ने लगे। इसी क्रम में वे कांग्रेस पार्टी के तीखे आलोचक भी बन गए, लेकिन जल्द ही सत्ता हस्तांतरण की प्रक्रिया की मजबूरियों ने दलित नेतृत्व के पास जोड़ तोड़ की कम गुंजाइश छोड़ी और उसे कांग्रेस से हाथ मिलाने के लिए विवश कर दिया। स्वतंत्रता की पूर्व संध्या में कांग्रेस ने दलित प्रतिरोध को समाहित कर लेने के लिए अंबेडकर को संविधान प्रारूप समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया। अंबेडकर के नेतृत्व में भारतीय संविधान ने अस्पष्टता और गैरकानूनी को गैरकानूनी घोषित कर दिया। जल्द ही अंबेडकर को कांग्रेस से अपने जुड़ाव की व्यर्थता का एहसास हुआ और उन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में मंत्रिमंडल से त्याग दे दिया। लगभग तीन लाख अस्सी हज़ार अनुयायियों के साथ पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को अपनी मृत्यु के डेढ़ माह पूर्व बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। तीन लाख अस्सी हज़ार अनुयायी थे और पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को अपनी मृत्यु के डेढ़ माह पूर्व बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। पूरे भारत में दलित आंदोलन पहले पहल धार्मिक अस्पृश्यता से जुड़ा, जिसमें अस्पृश्यता निवारण को अपना उद्देश्य घोषित किया। लेकिन फिर यह आंदोलन अपने मूल से बिखरते हुए सामाजिक सांस्कृतिक चेतना में समाता चला गया और दलितों के लिए नई चेतना और अस्मिता की तलाश की गई। यह तलाश बौद्ध धर्मांतरण में खोजी गई। यह दलित आंदोलन का संक्रमण काल भी रहा, क्योंकि दलित आंदोलन का स्वरूप अपने संकीर्ण अर्थ में विस्तृतता की ओर अग्रसर हो रहा था। इसके परिणाम स्वरूप दलित आंदोलन में दो गुट हो गए। पहला जो दलितों को केवल धार्मिक मामला ही मानकर इसका हल करना चाहते थे, जैसे नारायण गुरु धार्मिक मामला, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती, अछू अच्युतानंद, महात्मा गांधी और लेकिन दूसरी ओर अंबेडकर और ईसाई मिशनरी ने दलित आंदोलन को व्यापक कर दिया। नागरिकता का अधिकार, स्वतंत्रता, समानता का अधिकार, नागरिक समाज की कल्पना में दलितों को सम्मानपूर्ण स्थान दिलाने के लिए भरसक प्रयास किए गए। सुधार विरोधी राजनीति, सुधार विरोध पुनरुत्थानवाद की राजनीति। भारत में धर्म कभी भी पूर्ण रूप से निजी जीवन का तक सीमित या राजनीति से पृथक नहीं रहा। लेकिन यदि हम धर्म संबंधी सार्वजनिक संवादों और तर्कों की बात करें तो हमें इसकी दो भिन्न प्रवृत्तियों, सुधार और सुधार विरोध के मध्य अंतर करना होगा। सुधारवादी आंदोलनों ने मूलतः हिंदू सामाजिक संगठनों और आचार विचार में परिवर्तन लाने के लिए उनको पश्चिम के नवीन बुद्धिवादी विचारों के अनुरूप स्थापित करने का प्रयत्न किया। हालाँकि धर्म को इन सबसे पृथक ही रखा। ये सुधार आंदोलन पाश्चात्य प्रबोध प्रबोध काल के पश्चात बुद्धिवाद से प्रभावित थे। साथ ही साथ पश्चिम की चुनौती और हिंदू सभ्यता संबंधी समालोचनाओं के उत्तर भी थे। सुधारवाद के इसी द्वितीय पक्ष में अंततः सुधार विरोधी विचारधारा को जन्म दिया। इसका मुख्य कारण अक्सर उपनिवेशी सरकार द्वारा समर्थित भारतीय सुधारों से था, जो पश्चिमी आलोचकों के सामने समर्पित प्रतीत होते थे। इस संदर्भ में भारतीय विशेषता में गर्व की भावना पर आधारित सुधारवाद विरोध का जन्म हुआ। इसे अक्सर पुनरुत्थानवाद के नाम से भी संबोधित किया जा रहा है। इसकी विशेषता एक ऐसे गौरवपूर्ण हिंदू अतीत की धारणा में प्रबल थी, जिसका पतन मुस्लिम समाज शासन के दौरान हुआ और जिसे आगे ब्रिटिशों से भी खतरा था। उन्नीसवीं सदी के अंतिम वर्षों में सुधार विरोधी शक्तिशाली होता गया और यह मात्र पोंगा पंथ नहीं था, बल्कि एक जोरदार राजनीतिक स्वर था, जो एक आधुनिक भारत राष्ट्र की रचना की ऐतिहासिक आवश्यकता से प्रेरित था। भारतीय सुधारवाद संगठन ब्रह्म समाज आपसी कलह के कारण 1870 के पश्चात कमज़ोर पड़ा और 1880 के दशक में रामकृष्ण और विवेकानंद द्वारा समर्थित आंदोलन का उदय हुआ। ब्रह्म समाज के तर्क और बुद्धि पर आधारित था, जबकि रामकृष्ण परमहंस ने बुद्धिवादी शिक्षा के विपरीत हिंदू धर्म की सरल व्याख्या प्रस्तुत की, जो उस समय।
पश्चिमी शिक्षा प्राप्त बंगालियों में बेहद लोकप्रिय हुआ। रामकृष्ण की शिक्षाओं ने पश्चिमी शिक्षा द्वारा स्थापित मूल्यों को खुले तौर पर अस्वीकार किया। रामकृष्ण परमहंस का मानना था कि ईश्वर को पाने के ढंग अनेक हैं, लेकिन विभिन्नता वाली दुनिया में व्यक्ति को ही को अपने ही मार्ग पर टिके रहना चाहिए। रामकृष्ण के इस सार्वभौमवाद को हिंदू धर्म के सार के रूप में प्रस्तुत किया जाने लगा और यही उनके शिष्य विवेकानंद के लिए दूसरे धर्मों पर हिंदू धर्म की श्रेष्ठता के दावे करने का आधार था। विवेकानंद ने समाज सेवा के आदर्श को आत्मसात करके अन्य सुधारवादी आंदोलनों को कुलीनवादी कहकर निंदा की। विवेकानंद को सुधार विरोधी मानकर उनकी शिक्षाओं के सार्वभौमवाद को अनदेखा नहीं किया जा सकता, लेकिन फिर भी यह एक तथ्य है कि वे वेदांत की परंपरा से ही प्रेरणा ग्रहण करते थे। इसी समय बंगाल में एक बौद्धिक प्रवृत्ति विकसित हुई, जिससे जिसमें सभ्यता के बारे में पश्चिम की समालोचना की चुनौती के एक सम्मानपरक और स्वीकार्य उत्तर के रूप में हिंदू परंपराओं के किसी भी समर्थन को वैध ठहराने के प्रयास किए गए। पुनरुत्थानवाद के संदर्भ में ऐसा भी नहीं था कि वे आधुनिक विज्ञान को अस्वीकार कर रहे थे, बल्कि वे तो यह बताने की कोशिश कर रहे थे कि आधुनिक पश्चिम जिस किसी आविष्कार का दावेदार है, भारतीय बहुत पहले से ही उनके अवगत थे। उनका मानना था कि पश्चिमी शिक्षा प्राप्त मध्य मध्य वर्ग में हिंदू धर्म के प्रति सम्मान जगाने का यही रास्ता है। उसके लिए अनेक क्षेत्रीय पत्रिकाओं और भारतवर्षीय आर्य धर्म प्रचारिणी सभा जैसे संगठनों का सहारा लिया गया। भारतवर्षीय आर्य धर्म प्रचारिणी सभा, यह सभा उस आर्य धर्म पुनरुत्थान के लिए समर्पित थी जिसका प्रतिपादन वेदों और पुराणों में हुआ था। उन्नीसवीं सदी में विवाह आयु संबंधी बहस में महत्वपूर्ण प्रवृत्ति को जन्म दिया। जहाँ एक ओर एक ओर जहाँ सुधारवादी राष्ट्रवाद संवाद का अंग बन गया, वहीं दूसरी ओर सुधार विरोधी रूढ़िवादी तत्वों को भी असीमित प्रचार मिला। रूढ़िवादी हिंदू धार्मिक प्रतीकों के उपयोग ने उत्तर भारत में आर्य समाज और गोरक्षा आंदोलन के कारण भी उग्र रूप ले लिया। अठारह सौ पचहत्तर में स्थापित आर्य समाज में स्वामी दयानंद सरस्वती ने मूर्ति पूजा, बहुदेववाद, बाल विवाह, विदेशी यात्रा पर प्रतिबंध, आर्य समाज की बात चल रही है अठारह सौ पचहत्तर में। मूर्ति पूजा, बहुदेववाद, बाल विवाह, विदेशी यात्रा पर प्रतिबंध, ब्राह्मणों के वर्चस्व और जाति प्रथा जैसी हिंदू प्रथाओं की आलोचना की। असल में स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों के आधार पर दूसरे सभी धर्मों पर प्राचीन भारतीय धर्म की श्रेष्ठता की आक्रामक वकालत की। इसके कारण यह आंदोलन आगे चलकर हिंदू पुनरुत्थानवादी परंपरा में समा गया। उन्नीसवीं सदी के अंतिम और बीसवीं सदी के आरंभिक वर्ष में राष्ट्रवाद हिंदू और धार्मिक पुनरुत्थानवाद के विचारों से जुड़ गया। पुनरुत्थानवाद स्वयं भी एक पहेली बन रहा था, क्योंकि उसका उद्देश्य एक विस्तृत और सड़े गले अतीत को नवजीवन देना नहीं था, बल्कि वर्तमान में उद्देश्यों के लिए अतीत को पुनर्गठित करना था। भारतीय राष्ट्रवाद ने अतीत का गहन आह्वान औपनिवेशिक शासन के विकल्प के रूप में किया। इसके कारण राष्ट्रत्व को एक व्यवहारिक सांस्कृतिक आधार प्राप्त हुआ। लेकिन इस सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के कारण अधिक उदार और खुले हाथों वाली लोक परंपराएँ हाशिए पर चली गईं। इसलिए राष्ट्रवाद का यह विशेष सांस्कृतिक संवाद भारत की गैर ब्राह्मण और निचली जातियों की जनता को आकर्षित करने में विफल रहा। उन्नीसवीं सदी में हिंदुओं में सामाजिक सुधार तथा उसकी समीक्षा। यह वाकई एक विडंबना है कि उन्नीसवीं सदी में भारत में जब सामाजिक सुधार की संकल्पना का प्रचलित थी, जिस पर पूरे जोश के साथ बहस की जा रही थी, उसे निश्चित रूप से परिभाषित नहीं किया गया। इसमें कोई संदेश नहीं था कि हिंदूवाद तथा हिंदू समाज जैसे विस्तृत संरचनाओं के नीचे धर्म, समुदाय और जाति के आधार पर विभिन्न प्रकार के विश्वास, रीति तथा नियम थे। जहाँ यहाँ तक कि महादेव गोविंद रानाडे तथा मद्रास में उनके द्वारा अठारह सौ सतासी में स्थापित राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन में भी सामाजिक सुधार की संकल्पना के बारे में कोई आधिकारिक या औपचारिक टिप्पणी नहीं की गई। इन कमियों को इस तथ्य से भी बल मिलता है कि रानाडे ने स्वयं सामाजिक सुधार का अलग अलग समय पर अलग अलग अर्थ निकाला। गोविंद रानाडे के समकालीन रघुनाथ पुरुषोत्तम परांजपे कैम्ब्रिज में भारत के प्रथम विवादक और बाद में फर्ग्यूसन कॉलेज के प्राचार्य ने विचार प्रस्तुत किया, जिसे भारत में समझा गई भारत में समझा गया कि समकालीन पश्चिम में समाज सुधार अधिक व्यापक तथा दूरगामी दृष्टिकोण वाला है, क्योंकि यह कम काम करने के घंटे, कर्मचारी बीमा, पेंशन लाभ तथा बाल श्रम की समस्या आदि विषयों पर विचार करता है। इस पश्चिमी दृष्टिकोण से परांजपे ने निष्कर्ष निकाला कि वास्तव में सामाजिक सुधार उन सभी गतिविधियों के संबंध में है जो सामाजिक पहलुओं में एक राष्ट्र और व्यक्ति के स्तर को ऊँचा उठाती है। यहाँ तक कि राजनीतिक सुधार भी जिसका उद्देश्य स्वबोध से के बेहतर अवसर प्रदान करना है, करता है, को सामाजिक सुधार का दर्जा मिलना चाहिए। आधुनिक हिंदू समाज सुधार के इतिहास से पता लग चलता है कि विभिन्न समयों पर एजेंडों और पद्धतियों की चर्चा की गई है। मद्रास के जज और सामाजिक कार्यकर्ता, मद्रास के जज थे और सामाजिक कार्यकर्ता थे। राय बहादुर आनंद चार्लू ने अठारह सौ नब्बे में इस तथ्य पर रोष प्रकट किया कि सुधार सुविधा, ब्रह्मचर्य, स्वाद और चोरी के प्रत्येक मुद्दे से लेकर हमारी सम्मानीय स्त्रियों के प्रयोग करने योग्य वस्तुएँ जैसे छाता तथा चप्पलों जैसे तुच्छ वस्तुओं में परिवर्तन तक ही सीमित है। उन्होंने आशा व्यक्त की उनके सहकर्मी इसे सहर्ष स्वीकार करेंगे कि इनमें से अधिकतर मुद्दे पर कोई गंभीर या विस्तृत तर्कपूर्ण विवाद ने तो जन्म ही लिया तथा न ही ले सकता है। राजनीतिक सुधारों का उद्देश्य औपनिवेशिक नौकरशाही से आग्रह करके भारतीयों को और अधिक राजनीतिक शक्ति तथा प्रतिनिधित्व प्रदान करना है, जबकि दूसरी ओर सामाजिक सुधार राज्य के हस्तक्षेप को कम करने की मांग करते हैं। प्रथम को अधिकार तथा दूसरे को कर्तव्य कहा गया। सुधार एक कुछ एक अपवादों को छोड़कर उन्नीसवीं सदी में ऐसे हिंदू ढूंढना मुश्किल हो गया जो निरंतर या सामाजिक धार्मिक सुधार के समर्थक हो या दोनों हो। इसलिए हमारे काल के हिंदू बुद्धिजीवी वर्ग ने इसके अर्थ तथा क्षेत्र को विस्तृत करने के बजाय सामाजिक तत्व को दैनिक जीवन के कुछ पहलुओं तक सीमित कर दिया। कुछ सुधारकों ने के लिए सुधार तथा परिवर्तन के अर्थ एक ही नहीं था। व्यवहारिक रूप से निरंतर परिवर्तन तथा उसे स्पष्ट रूप से परिभाषित तथा न्यूनतम विरोध के रूप में कार्यान्वित किया गया। जैसा कि महाराष्ट्र के एक समाज सुधारक के टी तेलंग के टी तेलंग ने कहा है कि सुधार मुख्यतः वर्ग सहमति पर आधारित था, न कि वर्ग टकराव पर, जिसका अर्थ है इसके समर्थक पाश्चात्य शिक्षित उच्च जाति पुरुषों के मध्य एकता से लेते हैं। सुधार के इतिहास को उस समय की अंतःस्थिति घटनाओं से भी अलग करने, करके नहीं देखा जा सकता, जैसे क्षेत्रीय राज्यों से एकीकृत साम्राज्य की ओर राजनीतिक संक्रमण, भारतीय अर्थव्यवस्था का सदृश परिवर्तन, सामाजिक संबंधों की संरचना में परिवर्तन, हिंदू मध्यवर्गीय तथा शहरी वर्ग का जन्म तथा पाश्चात्य नैतिक, राजनीतिक, सामाजिक विचारधाराओं का इस वर्ग पर बहुतायत प्रभाव। यह महत्वपूर्ण था कि भारत तथा हिंदूवादी हिंदूवाद यद्यपि हिंदू नहीं के विचार में इस समय अपना स्वरूप निश्चित किया और महत्वपूर्ण रूप से एक दूसरे को प्रभावित भी किया। इसका अर्थ है कि सुधार केवल परिवर्तन संबंधी ऐतिहासिक कारकों के बाह्य स्वरूप के बारे में नहीं हो सकता। इसका अर्थ है स्व अस्मिता के प्रश्न को छूना, चर्चा करना तथा समुदाय को परिभाषित करने के नए तरीके, हिंदू होने का क्या अभिप्राय है पर चर्चा करना, नए प्रकार के अनुमानों तथा स्वचिंतन के तरीकों की मांग की। हिंदुओं के लिए सामाजिक सुधार की चर्चा करते समय यह पूछना एक बार फिर से आवश्यक हो जाता है कि हिंदू कौन थे अथवा हिंदू होने का क्या अर्थ था। वास्तव में यह ठीक ही तर्क दिया जाता है कि उन्नीसवीं सदी तक सामाजिक सुधारवाद केवल उपनिवेशवाद तथा मुख्यतः पश्चिम के प्रभाव के प्रति प्रतिक्रिया नहीं थी, अपितु इसकी जड़ें स्पष्ट रूप से प्राचीन ग्रंथों में मिलती हैं। ये निरंतरताएँ तब और आश्चर्यजनक लगती हैं जब पता चलता है कि सुधार का वर्तमान इतिहास उच्च वर्ग की कहानियाँ हैं। अतः वे सुधार कार्य को हिंदू ब्राह्मणों के विचारों और विश्वासों में सुधार तथा उच्च जाति के पुरुषों को उस सुधार को करने वाली परंपरागत एजेंसी के रूप में देखती हैं। 1855 में बंगाल में एक अखबार हिंदू पैट्रियट ने कुछ व्याकुलता इस तथ्य पर दिखाई कि यहाँ तक शूद्र रूढ़िवादियों का नेता राधाकांत देव एक ब्राह्मण ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा प्रारंभ विधवा विवाह प्रचार का विरोध कर रहा था। एक शूद्र रूढ़िवादियों का नेता राधाकांत देव, एक ब्राह्मण ईश्वरचंद्र विद्यासागर द्वारा प्रारंभ विधवा विवाह प्रचार का विरोध कर रहा था। यह टिप्पणी इसलिए भी महत्वपूर्ण है, यह प्रदर्शित करती है अक्सर सामाजिक तथा धार्मिक यथास्थिति बनाए रखने के समर्थक स्वयं गैर ब्राह्मण थे। फिर भी पैट्रियट इस बात पर ज़ोर देना चाहता था, चाहता है कि ब्राह्मणों द्वारा विश्वासों और रीतियों में लाया जाने वाला परिवर्तन अधिक स्वीकार तथा स्थिर था। यह परिवर्तन स्वयं अपने द्वारा अपने पर लागू करके ब्राह्मणों ने हिंदू ब्राह्मण सामाजिक संगठन के प्रमुख की अपनी परंपरागत पदवी को और मज़बूत किया। यह केवल संयोग मात्र ही नहीं हो सकता कि जिन लोगों ने बंगाल में विधवा विवाह का प्रचार प्रारंभ किया, विधवाओं से विवाह करने वाले प्रथम व्यक्ति ब्राह्मण ही थे। इन इन धारणाओं से स्पष्ट है कि तथाकथित उच्च जातीय सुधारकों के पास हिंदूवाद से परे विकल्प को खोजने के लिए कोई समस्या नहीं थी। यही न केवल हिंदू, आधुनिक हिंदू सुधार जैसे कि गौरी विश्वनाथन ने सुझाया है, गौरी विश्वनाथन ने सुझाया है कि अपितु पूर्व आधुनिक के बारे में भी सही। निश्चित रूप से उन्नीसवीं सदी के कार्य सुधार कार्यों के अंतर एक स्पष्ट समायोजन था। महाराष्ट्र के एक प्रमुख सुधारक सर नारायण पंडित चंद्राकर ने कहा कि सामाजिक सुधारक जिन रिवाजों तथा संस्थाओं को प्रस्तावित करते हैं, वे हिंदू समाज के उच्च वर्ग में सामान्य रूप से प्रचलित हैं, जिन्हें निम्न वर्ग अपना मानदंड तय करते हैं। उन्नीसवीं सदी में हिंदू सुधारकों में जो प्रमुख हैं, जिनका नाम है रामानुज, चैतन्य, बुद्ध, शंकर, महाराष्ट्र के संत कवि संत कवि, ये सभी उच्च वर्ग से संबंधित थे। यह विरोधात्मक है कि उन्नीसवीं सदी में एक ओर हिंदू समाज सुधार पूरे भारत के लिए तो दूसरी ओर उसे अपनी ताकत वैधता जनता के समर्थन से प्राप्त करने की आशा रखते हैं। उच्च जाति की उपयोगिता से सचेत होकर चंद्राकर कहते हैं कि सुधारकों में को मुख्यतः समाज की चेतना पर कार्य करना पड़ा तथा उन संयुक्त मूल सिद्धांतों की आलोचना करनी पड़ी जिस सामाजिक रीतियों, रीति रिवाजों, संस्थाओं को बदलना चाहता था। स्वामी विवेकानंद ऐसे सुधार से पूरी तरह सचेत थे कि जिसका आधार जन सामान्य की जागृति से में नहीं हो। मद्रास के एक लोकप्रिय समाचार पत्र हिंदू ने स्थानीय वैष्णवों में लगातार होने वाली सांप्रदायिक झगड़ों पर चिंता व्यक्त की तथा उन्हें एकीकृत हिंदूवाद के आंदोलन से जुड़ने के लिए प्रोत्साहित किया। ब्रिटिश भारत में सुधारवादी सफलता के लिए संभावी संभागी हिंदूवाद आवश्यक था तथा इसने हिंदुओं की ओर से नए राजनीतिक स्वबोध को भी दर्शाया। यह हिंदू राष्ट्रवादी था जिसने सुधार के लिए के द्वारा न केवल हिंदूवाद को निर्धारित करवाया बल्कि यहाँ बल्कि कहाँ तक किया जा सकता है, यह भी तय करवाया। हिंदू माता पिता अपने पुत्रियों को शिक्षित करने के इच्छुक थे, किंतु शादी योग्य आयु को बढ़ाने के प्रस्ताव का तीव्र विरोध करते थे। उन्नीसवीं सदी में विधवा विवाह का प्रचार पूरे देश में फैल गया, किंतु हर जगह सुधारकों का ध्यान बाल विवाहों पर था। कुछ हद तक लोगों ने जो अपवाद स्वरूप किया वह जन जागृति व ब्राह्मण बाह्य बाह्य वातावरण के अभाव में था। बहुत से लोगों के लिए लैंगिक अन्याय तथा उत्पीड़न शिशु विवाह के संदर्भ में उतने स्पष्ट नहीं थे जितने विधवाओं द्वारा जबरदस्ती या स्वेच्छाचारी आत्मदाह के संबंध। अतः अठारह सौ अस्सी में यह भयावह घटना प्रकाश में आई तथा लोगों को सचेत किया गया कि जल्दी विवाह या अपरिपक्व सहवास लोगों की जान ले सकता है। उदाहरण के लिए अठारह सौ नवासी में बंगाली प्रेस ने एक दस साल की लड़की फुले फुलमोनी की जबरदस्ती संभोग के कारण मृत्यु की खबर छापी। निरंतरताओं के बावजूद पूर्व आधुनिक सुधारवादी तथा आधुनिक निबंधों के मध्य तुलना कुछ महत्वपूर्ण मतभेद उजागर करती है। जहाँ तक परंपरागत भारत का संबंध है, सुधार शब्द का प्रयोग ही समस्यात्मक है, किंतु एक बेहतर विकल्प के अभाव में यह प्रचलन में हमेशा रहेगा। निष्कर्ष, समाज सुधार समाज सुधार और धर्म सुधार आंदोलन ने सामाजिक और धार्मिक क्षेत्रों में सामाजिक विशेष अधिकार को समाप्त किया। वे जाति और लिंग से परे अपने समान अधिकारों के पक्षधर थे। उनका कहना था कि भारतीय जनता की राजनीतिक स्वतंत्रता, सामाजिक और आर्थिक सांस्कृतिक प्रगति, राष्ट्रीय एकता के लिए सामाजिक संबंधों और संस्थाओं का जनतांत्रिकरण होना आवश्यक है। राष्ट्रीय जनतांत्रिक जागरण का जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर व्यापक प्रभाव पड़ा। ऐसे प्रशासनिक सुधार, स्वायत्त शासन, होम रूल, डोमिनियन स्टेट, अंततः स्वाधीनता के संघर्ष का जन्म हुआ। सामाजिक और धार्मिक क्षेत्र में राष्ट्रवाद, भारतीय राष्ट्रवाद के व्यक्ति स्वतंत्रता, समानता और आत्मनिर्भरता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। अतः संक्षेप में ये हम कह सकते हैं कि समाज और धर्म सुधार आंदोलन ने भारत का राष्ट्रीय जागरण किया। साथ ही मध्ययुगीन सामाजिक संरचना और धार्मिक दृष्टिकोणों का व्यक्ति स्वतंत्रता और मानव एकता तथा मानवता के सिद्धांतों के आधार पर परिशोधन किया। ये था सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन।